जुमा मुबारक हो सबको तो इधर लगा रही हूँ है मसीन के किला हलो एबरीवान असलाम उलेकों वेलकम टू अनेधर ब्लोग कैसे हैं आप सब ब्लोग उम्मीद कर दियूंगे आप लोग अच्छे होंगे तो अलहमदुलिल्ला से मैं भी अच्छी हूँ तो अभी बज़ रहे हैं सुबा के साड़े चार फ्रेंड्स ये वीडियो फ्राइडे की है तो उस दिन मैंने अपलोड नहीं कर पाई थी नहीं मैं एडिट कर पाई थी और फिर घर में भी गेस्ट आई हुए थे इस वैसे तो काम बहुत ज़्यादा हो जाता है इसलिए तो आज मैं आप लोग के साथ ये वीडियो शेयर किया है और हाँ आप लोगों से गुजारे से अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दवाना ना भूलें तो यहां मैं प्रेश्ट करने के बाद आज चुकी हूं किचिन में तो यहां पर मैं फ्राइ कर रही हूं दलिया क्योंकि हस्बेंट के लिए बनाऊंगी अभी उनकी तेवे ठीक नहीं चल रही तो उसलिए उनकी लिए यासिन की तलावत उसके बाद बनाओंगी दलिया तो सूरे यासिन की तलावत करने के बाद मैं आज छकी हूं वापस से किचिन में लग जाती हूं मैं किचन मैं लगजाती हूं जो घृत नहीं कोही जब तो यहां पर हरी मेरे से चटक गई है और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूं तलिया मैं डाल दिया जितना मुझे बनाना था और इसमें साथ ही डाल दिये पानी तो पानी थोड़ा जादा दूगी क्योंकि यह फूलता है तो स्वात के नुसार मैं डाल दिया साथ ही इसमें तो फ्रेंट्स दलिया मैंने चड़ा दिया है और अभी मैं लेने आ गई हूं अपनी धाराट की दवा तो पहले उसे खा ले थी वह बहुत जादा जरूरी है तो अभी बजने फ्रेंट्स है और बेटो उट चुका है और बेटी यह अभी उट गई है यह ना लिए चोटी बे इनके लिए अब करना मुझे नास्ता तयार लंच में ले जाएंगी इनका लंच वक्स तयार करना है तो यहां पर मैं बना रही हूं चीला तो मैंने प्यास अरी मिर्च वगरा काट के रख दी ती और मैंने इसको मिक्स कर दिया सूजी भी मैंने पहले फुलाने रख दी ती दोंगे उसके उपर हलकल का तेल और फिर डाल दोंगी बैडर चीले का तो यह मैं रवा चीला बना रही हूं बच्चों को बहुत जादा पसंद है अभी मैंने बीच में बंद कर दिया था बच्चे काफी टाइम से बोल रहते हैं ममा आपने बनाया नहीं है क्योंकि वी बर बरेव बाच्टाम में अगर भी देखेंगे तो वस्टाम बी मेरा तैयार कर लिया है अब इनको लगा देती ही वेटी के लंच बॉक्स में और उनको देती हू चूकि वह वी रेड़ी हो चुकि उनका लेंच बैक ही रह गया ता बाकी तो यह लन्च प्रैक हो चुका है और इदार उनका उटो भी आ गया है अगर फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जाद स्यादर फैमिली एंबर के शेयर करें तो बेटियों के स्कूल जाने के बाद इदर में ले लूगे अपनी चाय क्योंकि दवाए खाय हुए भी मुझे आद गंटा से उपर ही हो चुका है तो यहां पर चाय मैंने पी लिया और लग चुकी यह तो हस्बेंड को भी मैंने दलिया दे दिया है अब मैं विस्तर फोल्ड कर लूँगी वर्टिया स्कूल चलिए आते उसके बाद ही में विस्तर फोल्ड करती हैं कि सुबह सुबह करूंगी तो टाइम जादा हो जाएगा फिर उनके लंच में भी ले तो हो जाएगा इधर लगा रही हूं मैं मसीन क्योंकि लाइट भी है नहीं आजाएगी तब तक पहले से लगा कर रख रही है अभी कपड़े से शोक करके रख दोंगी वाइट कपड़े हैं उसके बाद लाइट आजा जाएगी तो यहां पर मसीने में कपड़े डालाई है बच्छों के ड्रेस है वाइड ड्रेस तो उसको शोग कर दिया लाइट आईगी 9 बजे अभी टाइम है तो यहां पर यह कुछ कपड़े दुले हुए थे उनको सुके उतार कर लाई हूँ उनको फोल्ड कर रख दूंगी और कुछ सामन बिखेर के डालता रहता है यह सहतान हो गया है तो यहां पर सभी कपड़े मेंने फोल्ड करकर रख दिये हैं गंदे हैं उनको बाहर ले जाओंगी मसीन के पास डाल दूंगी और अब लगा लोंगी जाड़ू ऐ है तो तरकमरे में जाड़ hoping को लगा दा दिती पहुंचा तो पहले में गीला कि लगा दोंगी उसके बाद वाइफर से साफ कर दोगी तससा ऑच्छे से क्लीन हो जाता है पाँचा फोछा भी और जल्ले छूप बीचाता है तो उस रूम में पहुंच लागाने के बाद में वापस आ गई दूसरे वाले रूम में देखिए भी जाड़ो लाके गई वेटू ने फिर ये बिकेर करके डाल दिये सारी बुक्स बगर नोटबुक डाल दिये यह कलर भी डाल दिये सब खेलता है तो ऐसी बिकेर के डाल देता है तो इनको पहले मैं समेट दूंगी फिर उसके बाद ला दूंगी पहुंचा तो यहां मेरी सफाई हो चुकी है रूम में पहुंचा लग गया है यहां मैंने चारपाई भी बिशा दिये और यह बेटू के लिए कपड़े निकाल दिये हैं आउसे निला देती हूं सारी में सफाई कर दी सर में पहुंचा लग चुका है तो इधर मैंने बेटू को निला दिया अब जली से उसे भी कपड़े पेना दूंगी फिर उसके बाद मैं भी ना लूंगी अगर बच्चों से आप फ्री होगे उनकी काम से तो समझ लो आपके आदे काम होई चुके कि बच्चों की वेज़े से बहुत काम लीड भी हो जात प्रिषे पाल कि मैं ऻूँडरा जाद में थे उसे पैसिया था मूँके वायर जाते चना नालाа हमारा बेटू हो गया तैयार तो ये नाच चुका है चलो सभी को सलाम करो जुमा मुबारक हो सब को ऐसे बोलो जुमा मुबारक आप सभी लोगों को जुमा मुबारक हो भी है जबान डडखडा जाती है अब आस टेक्टर देखना है आपको है ना टेक्टर दे आदड़ा दो अब इनको मौयल चाहिए और कुछ ने तो मैं जा रही हूं ना ने फिर मिदती हूं आप लोगों से झाल झाल